वनकम, वंदनम, स्वागतम, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। हेलो दोस्तों, मैं आपकी प्रिय दोस्त प्रियंका आप सभी का स्वागत करती हूँ Gargi Classes के Indian Express के Editorial Idea और एक्सप्लेनेशन पेज की डिस्कशन पे। आप सभी को Gargi Classes की तरफ से हैप्पी होली। सॉरी गाइस, क्योंकि आज वीडियो थोड़ी लेट आ रही है, सुबह से यहाँ बहुत ज़्यादा साउंड ट्रैक बज रहे थे तो बहुत अर्ली मॉर्निंग से ही, इसलिए रिकॉर्डिंग सुबह नहीं कर पाई, तो अभी शाम को रिकॉर्डिंग कर रही हूँ मैं। तो चलिए ठीक है, आर्टिकल देख लेते हैं आज क्या है। देखिए आज Date 25th 2024 है। आर्टिकल काफ़ी सारे आर्टिकल्स आज आए हैं। तो सबसे पहला आर्टिकल है यहाँ पे भूटान के ऊपर है। यहाँ पे अभी आपको पता होगा हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं उनके भी रीसेंट विज़िट थी, इंटरनेशनल लेवल पे विज़िट जो है अभी भूटान की हुई है, ठीक है। उसी पे आर्टिकल है क्योंकि भूटान का साथ रिलेशन बढ़ाने का रीज़न कहीं ना कहीं राइटर यहाँ ये बता रहे हैं चाइना पे चेक लगाना है, क्योंकि भूटान का अगर आप लोकेशन देखोगे तो भूटान जो है आपका चाइना, जैसे ये इंडिया हो गया और ये चाइना हो गया, इसके बीच में भूटान है। तो ऐसे कंट्रीज़ को है ना बफर स्टेट बोलते हैं, बफर स्टेट का काम करती हैं ये, ठीक है। तो उसी पे एक आर्टिकल है कि क्योंकि चाइना का जिस तरीके से इकोनॉमी ग्रो होती जा रही है उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमें नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ रिलेशनशिप को बढ़ाना बहुत ज़रूरी है, ऐसा राइटर बता रहे हैं। देखते हैं हम आर्टिकल। नेक्स्ट आर्टिकल है यहाँ पे जो है एक रिपोर्ट पब्लिश हुई है, ठीक है। इसमें जो है ये रिपोर्ट में क्या बताया गया है कि वर्ल्ड की इनइक्वालिटी क्या है उसमें बत, उसके बारे में बताया गया है। और सबसे बड़ी बात जो है इसमें इंडिया की अगर आप इनइक्वालिटी देखोगे तो बहुत ही वियर्ड है, बहुत ही बहुत बायस्ड है, मतलब जिस तरीके से इनइक्वालिटी इंडिया में वो ऐसा कहीं भी नहीं है। तो वो कुछ डेटा इसमें राइटर बता रहे हैं, देखते हैं वो क्या है। इधर लेफ्ट साइड राइट साइड में एक आर्टिकल है डब्ल्यूटीओ पे। अभी रिसेंटली जो है आपका आ, मार्च के फर्स्ट वीक में जो है डब्ल्यूटीओ का एक मीटिंग हुई थी, ठीक है, थर्टीथ बाइनियल मिनिस्ट्रियल मीटिंग थी ये। तो उसमें राइटर बता रहे हैं कि डब्ल्यूटीओ में जितने इश्यूज़ अभी चल रहे हैं ग्लोबली ट्रेड से रिलेटेड उस पर डिस्कशन होना था, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है इस थर्टीथ बाइनियल मिनिस्ट्रियल मीटिंग में। तो देख लेते हैं क्या है आगे, ठीक है। देखिए अभी हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं वो भूटान पे लास्ट वीक गए थे, ठीक है। तो मेनली इसमें ये था कि फॉरेन पॉलिसी को जो है आगे बढ़ाना है इन जैसे कंट्रीज़ के साथ, भूटान हो गया या जैसे नेपाल हो गया, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि चाइना का कहीं ना कहीं एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स चल रही है, ठीक है, जिसको स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स मतलब क्या है कि इंडियन ओशन के सराउंडिंग में जितने भी नेशंस हैं ना उस पर फ्रेंडशिप करना या फिर उसको डेप्ट देना, ठीक है, और उसको एक विशियस साइकिल में फंसा के उस पर जो है मिलिट्री फोर्स सेटअप करना किसका स्ट्रैटेजी, किसकी स्ट्रैटेजी है, चाइना की स्ट्रैटेजी है, ठीक है। तो इन चीज़ों के बिहाफ पे जो है इंडिया इसके ऑपोजिट, इसके ऑपोजिट दैट मीन्स ना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स पॉलिसी ना अपनाते हुए एक फ्रेंडली नेचर, ठीक है, वो फ्रेंडली नेचर अपना रहा है अपने नेबरिंग कंट्री के साथ। उसी में से एक नेबर जो है वो है आपका भूटान, ठीक है। तो अभी जो है मेनली राइटर्स में बता रहे हैं कि अभी हमारे uh, जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका भूटान से मिलने का रीज़न जो है वो है चाइना की जिस तरह से ग्रोथ होती जा रही है, ठीक है, क्योंकि इकोनॉमिक राइज जो है अभी पिछले लास्ट फ्यू डेकेड से जो बीजिंग की ग्रोथ देखी गई है पूरे ओवरऑल सब कॉन्टिनेंट में, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में कौन कौन से कंट्रीज़ आते हैं, जैसे इंडिया है, पाकिस्तान है, चाइना है, आपका नेपाल है, आपका भूटान है, ठीक है। तो ये सारे जो है अफ़गानिस्तान भी आ जाता है इसमें, ये वो कंट्रीज़ हैं, आपका बांग्लादेश और इवन म्यांमार, ठीक है, ये वो कंट्रीज़ हैं जो आपके इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आ जाते हैं, जो पड़ोसी देश हैं सारे, और इवन श्रीलंका भी है इसमें, ठीक। तो ये सारे कंट्रीज़ जो आपके आते हैं इनमें जो है कहीं ना कहीं इन्फ्लुएंस देखा गया है चाइना की ग्रोथ का, ठीक। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो है हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर की जो है मीटिंग नेबर कंट्रीज़ के साथ बढ़ती जा रही है, तो उसमें से एक रिसेंट ये वाली भी थी, ठीक। तो यही है। और राइटर्स में ये बता रहे हैं कि चाइना जिस तरीके से, जैसे पहले क्या था आपका, अगर आप बात मानोगे मतलब ध्यान दोगे हिस्ट्री पे, तो पहले चाइना की जो इकोनॉमी थी ना, यानी बीजिंग या चाइना को रिप्रेजेंट कर रहा है उसकी कैपिटल, उसकी जो इकोनॉमिक ग्रोथ थी वो इंडिया से भी बहुत पीछे थी, ठीक है। लेकिन उसने सबसे ज़्यादा अगर फोकस किया है ना वो है strategic economic cooperation with the subcontinent पे बहुत बहुत ज़्यादा फोकस किया है, ठीक है। स्ट्रैटेजिक इकोनॉमिक कॉपरेशन जैसे फॉर एग्जांपल चाइना के, जैसे चाइना ने अपने नेबर कंट्री में जैसे श्रीलंका हो गया, म्यांमार हो गया, बांग्लादेश हो गया, इनके साथ, या फिर नेपाल के साथ, या अफ़गानिस्तान के साथ, या पाकिस्तान के साथ, इन जैसे कॉन्टिनेंट्स में जो नेबर्स हैं उनके साथ स्ट्रैटेजिक अलायंस रखना, ठीक है। तो इनकी वजह से भी कहीं ना कहीं इसकी ग्रोथ है। और बाहर out of the Asian countries भी स्ट्रैटेजिकली जो है स्ट्रैटेजिक कॉपरेशन की वजह से इसकी ग्रोथ मानी जा रही है, ठीक। इसके साथ साथ अगर आप बात करोगे चाइना की पॉलिटिकल और डिप्लोमेटिक जो वेरिएशंस हैं देखोगे तो वो काफ़ी काफ़ी हद तक इन्हांस होता आ रहा है, ठीक है। और साथ के साथ जो है ग्लोबली जो है उसका नरेशन काफ़ी विजिबल होता आ रहा है, उसका जो नरेशन है। फॉर एग्जांपल अगर आप बात करोगे जैसे चाइना का मैंने स्ट्रिंग पॉलिसी बताई, ऐसे ही इसका एक इनिशिएटिव है one belt one road initiative, आपको पता होगा one road one belt initiative. इसके थ्रू ये पूरे ग्लोब को एक ही, जिसको हम सिल्क रूट कहते थे, ठीक है, पहले सिल्क रूट हुआ होता था जो आपकी शीजिंग से निकलता था, चाइना का एक प्रोविंस है, वहाँ से निकल के शीजियांग करके एक प्रोविजन, सॉरी शीजियांग करके प्रोविजन है, वहाँ से चाइना के वहाँ से ये रूट निकलता है और पूरे ग्लोब को कनेक्ट करना ही इनका जो है पूरा मोटिव है इस one belt one road initiative में। तो इस तरीके से ये चीज़ें जो है विजिबल हो रही हैं, है ना। तो सेम इसी तरीके से राइटर कह रहे हैं कि इन चीज़ों की वजह से क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं आपके जो नेबर कंट्रीज़ है ना उन पे एक पीयर प्रेशर पड़ता है, ठीक। तो उन्हीं में से प्रेशर जो है भूटान भी फेस कर रहा है, या फिर आपके साथ साथ जो ईस्टर्न हिमालयाज़ हैं, जैसे अगर आप बांग्लादेश की बात करो या नॉर्थ ईस्टर्न प्रोविजन में जैसे नेपाल है, तिब्बत है, ठीक है, इनके साथ स्पेशली जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर्स हैं। अब देखिए सिलीगुड़ी कॉरिडोर्स क्या है, हमारे जो तिब्बत है, और अगर आप सिलीगुड़ी कॉरिडोर्स देखोगे, एक मिनट, जैसे आप अगर देखोगे, मैं अगर आपको ये आप सिक्किम ले लीजिए, आप नॉर्थ ईस्टर्न में, ठीक है, तो ये थोड़ा सा एक मिनट, आप अगर नॉर्थ ईस्टर्न वाला स्टेट देखोगे ना, जहाँ से आपका, ठीक है, जैसे ये यहाँ पे आपका फिर भी बिहार है, तो आप जैसे ये वाला लोकेशन देखोगे, ये वाला जो ये पॉइंट है, इसको सिलीगुड़ी पॉइंट बोलते हैं, जो आपका मेन लैंड वेस्ट बंगाल को नॉर्थ ईस्टर्न से जोड़ता हुआ, वेस्ट बंगाल के बाद से मेन इंडिया के लैंड को नॉर्थ ईस्ट से जो जोड़ता है, इसको हम क्या बोलते हैं, सिलीगुड़ी बोलते हैं, सिलीगुड़ी या सिलीगुड़ी बोलते हैं, है ना। तो राइटर यहाँ बता रहे हैं, अब देखिए आपका जो ये वाला जो लोकेशन होगा, ये वाला तो नेपाल हो जाएगा, ठीक है, ये चाइना है, और इधर आपका तिब्बत प्लेट्यू हो जाता है। तो यहाँ पे एक, एक वैली है, चुंबन वैली करके, ठीक है, तो वहाँ पे जो है चाइना ने अपना जो है प्रोविंस सेटअप कर रखा है, अपना आर्मी सेटअप कर रखी है। इसका मेन टारगेट कहीं ना कहीं अब, और आपको पता है इसके ऊपर जो है, इस लोकेशन के ऊपर, हमारे जस्ट इस लोकेशन के ऊपर जो है भूटान आता है, तो भूटान के साथ भी जो है ये कहीं ना कहीं कोशिश करता है रिलेशन को बनाने, ताकि ये इस चीज़ में एंटर कर सके, जो आपका चिकन कॉरिडोर जिसको बोलते हैं, जो आपका सिलीगुड़ी है, उस पर एंटर करने की कोशिश करता है चाइना, ठीक है। तो इसी वजह से क्या होता है कि आपका जो ये नॉर्थ एरिया है, आपका इस एरिया के आसपास जितने भी कंट्रीज़ हैं, ये भूटान हो गया, इस साइड नेपाल हो गया, ये आपका तिब्बत प्रोविजन हो गया, तो इन पे इंडिया का रिलेशन बना के रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है, राइटर ऐसे बता रहे हैं। और सेम चीज़ अब जब से मिलिट्री टेंशन देखी गई है, आपको पता है 2017 से ही, उससे पहले भी काफ़ी था, लेकिन 2017 में काफ़ी हद तक बहुत ही क्लोज वॉर तक आ गई थी बात, जब आपला आपका डोकलाम प्लेट्यू पे जो है बीजिंग आगे बढ़ चुका था, ठीक है। तो उन, उस उस टेंशन से ही लग गया था कि अब जो आने वाले टाइम पे है बीजिंग बहुत ज़्यादा इंटरवेंशन कर रहा है इंडिया के टेरिटरी पे, ठीक।
और इसके साथ साथ जो है चाइना ने काफ़ी बार थिम्फू, थिम्फू कौन, भूटान की जो कैपिटल है उस पर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर्स बनाए हैं बॉर्डर सेटलमेंट के लिए, ठीक है, बायलेटरल रिलेशनशिप के लिए। जिस तरीके से वो दिल्ली के साथ रिलेशंस रखता है वैसे ही चाइना के साथ रिलेशन रख लेने के लिए भी उस पर प्रेशर्स किया गया है। और इसी बात पे हमारे जो external affair minister mister Subrahmanyam Jaishankar है, उन्होंने भी ये बात बोली थी कि इंडिया ने काफ़ी लंबे टाइम से क्या है चाइना की जो असल में ग्रोथ है ना उसको हमने नेगलेक्ट किया है in the South Asian region में, ठीक है, ताकि इस चीज़ के लिए, इसलिए नहीं कि हम उसको चाह नहीं रहे या इसलिए क्योंकि हमने सोचा था कि गुड रिलेशन बना के रखना है। हिंद चीन, आपको पता होगा एक, एक स्लोगन था हिंद चीन भाई भाई, ठीक है, हिंद चीन भाई भाई, ये स्लोगन इंडिया की तरफ से था कि इंडिया और चाइना के बीच में जो है वॉर जैसी चीज़ें ना हो, कॉन्फ्लिक्ट ना हो, ठीक है, दोनों एक ब्रदर की तरह रहें सेम कॉन्टिनेंट में। तो लेकिन धीरे धीरे इसी वजह से थोड़ा इंडिया जो दिल्ली है वो नेगलेक्ट करता जा रहा था, लेकिन जिस तरीके से इसकी पॉलिसी बढ़ती जा रही है तो अब वो मिनिस्टर्स भी हमारे जो एक्सटर्नल मिनिस्टर है वो कह रहे हैं कि अब हमें ध्यान देने की ज़रूरत है, अब हमें चाइना का नहीं पता, अब हमें वर्ल्ड लेवल पे, जो कि चाइना क्योंकि वर्ल्ड लेवल पे सेकंड पावरफुल नेशन है सब कॉन्टिनेंट के फोकस पे अगर देखा जाए तो, और इसकी जो नेबर है उसकी जो इकोनॉमी पॉलिसी है वो नेबरिंग कंट्रीज़ पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड है और स्पेशली उनके सोवरनिटी को इम्पैक्ट करता है, है ना, और डेवलपिंग कंट्रीज़ के कॉपरेशन के साथ वो काम करता है। तो इसलिए जो है अब हमें जो है यानी इंडिया के फॉरेन पॉलिसी को ये हिट कर रहे थे, ये पॉइंट आउट कर रहे थे कि हमें अब भूटान जैसे ने, नेशन हो गया या पास के जितने भी नेशंस हैं उनके साथ हमें रिलेशन को बढ़ाने की ज़रूरत है। तो इसी वजह से ये जो है भूटान हम हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर गए हैं और उसी समय भी पीएम ने ये बात बोली कि Bharat for Bhutan and Bhutan for Bharat is a reality of the region, reality of the region, ठीक है। तो वही चीज़ है, आगे अब कंसल्टेशन ये बढ़ती जा रही है। अब, अब अभी खास ऐसा कोई एमओयू या कोई बात तो अभी साइन नहीं हुई है कि कोई प्रोजेक्ट सैंक्शन हुआ हो या कुछ भी हो, लेकिन हाँ ये चीज़ ज़रूर है कि एक बार वापस से जो है इंडिया अपने नेबर कंट्रीज़ पे फोकस कर रहा है ताकि जो है चाइना के बढ़ते हुए जो कहीं ना कहीं एक पॉलिसी है, ठीक है, नेबर कंट्रीज़ पे या इंडियन सब कॉन्टिनेंट्स पे जितने भी कंट्रीज़ को वो अटैक कर रहा है उन चीज़ों के बियॉन्ड इंडिया जो है अपना रिलेशंस को बना के रखे, ये इसका मोटिव होता जा रहा है, ठीक। तो ये एक आर्टिकल था, ठीक है। बाकी एमओयू वगैरह कोई साइन या कोई आर्टिकल, कोई डेवलपमेंट और हाइड्रो इलेक्ट्रिकल प्रोजेक्ट्स वगैरह इस पर कोई डिस्कशन नहीं हुआ है, ठीक है। तो एक बेसिक आर्टिकल था। खैर हम नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है ना, एक वर्ल्ड इनइक्वालिटी लैब है, एक Paris based Paris based research organisation है, उसने अपनी एक रिपोर्ट निकाली है कि इसने कहा है कि ना इंडिया में अगर आप इनकम और वेल्थ को देखोगे, देखो दो चीज़ होती है, इनकम होती है जो सैलरी होती है इंसान की, वेल्थ होती है उसका जो असेट होता है, ठीक है, इन दोनों के बेसिस पे देखोगे तो इन्होंने कहा है कि अगर आप 1922 से लेकर 2023 तक करीब करीब 100 साल हो गए, है ना, एक सेंचुरी हो गई। तो इसमें इन्होंने बोला है कि अगर आप देखोगे ना तो ब्रिटिश राज के टाइम पे जैसा था ना उससे भी बहुत वर्स्ट है अनइक्वालिटी इंडिया के अंडर में अभी प्रेजेंटली। किस बेसिस पे बता रहे हैं कि अगर देखो इन्होंने दो चीज़ें ली हैं। पहले इन्होंने डेटा लिया है इनकम के बेसिस पे। इनकम इनइक्वालिटी में इन्होंने बात बोली है कि अगर आप देखोगे ना तो इंडिया के अंदर 22% लोग ऐसे हैं, ठीक है, जिनका 22% ऑफ नेशनल इनकम जो है, सॉरी इंडिया की जो टोटल नेशनल इनकम है, है ना, 22%, उस पर सिर्फ और सिर्फ जो है वेंट किसका है, वो 1% का ही लोगों का है। मतलब जैसे आप मान लीजिए 100 है, ठीक है, आप इनकम मान लीजिए 100 रुपये है, उसमें से 22% सिर्फ और सिर्फ 1% लोगों के पास जाता है, बाकी जितने भी 82% या हाँ, तो जैसे अगर आप एक मिनट, अगर आप मान लीजिए 100 रुपये हैं, ठीक है, नेशनल इनकम में आपके पास, तो इसमें से जो 22 रुपये हैं वो टोटल पॉपुलेशन है, ठीक है, टोटल पॉपुलेशन का 1% ही जाता है उसका, या, या ठीक है, मतलब मैं आपको शायद समझा नहीं पा रही, मतलब हंड्रेड अगर हंड्रेड रुपीज़ है तो इस इनकम का बाईस परसेंट ही वन परसेंट लोगों के पास जाता है, मतलब सेवेंटी एट परसेंट इन लोगों के पास जाता ही नहीं है। ये किसके पास जाता है? जो रिचेस्ट लोग हैं, जो अमीर लोग हैं, उनके पास जाता है ये पैसा, ठीक है। बाकी सिर्फ और सिर्फ ट्वेंटी टू का भी वन परसेंट, सोचिए इसका भी वन परसेंट है भी, बाकी नाइन्टी नाइन परसेंट। तो ये तो रहा आपका इनकम की इनइक्वालिटी, ठीक है। अगर हम वेल्थ की बात करें तो वेल्थ में भी इन्होंने बात बोली है कि ना, अगर वेल्थ का 40% अगर आप देखोगे, ठीक है, 2022 तक, कब का डेटा है, 2000 मतलब नाइनटीन नाइनटी ट्वेंटी टू से लेकर 2022-23 तक 40% का भी 1% ही जो है लोगों के पास परसेंट वेल्थ है, बाकी वेल्थ मेजॉरिटी ऑफ लोगों के पास सिर्फ 1% ही है टोटल, बाकी इनके पास नहीं है, बाकी रिच लोगों के पास है। दैट मीन्स इनका जो इनकम, इनकी जो इनकम और वेल्थ है, इसका मेजॉरिटी पोर्शन 1% ही लोगों, मेजॉरिटी लोगों के पास जा रहा है। 90% आप मान लीजिए 10%, यानी 1% ही 100% लोगों के पास जा रहा है और 90% 10% लोगों के पास ही जा रहा है। दैट मीन्स जो अमीर है, जो रिचर है, जो बिलियनर है, जो मिलियनर है, मिलियनर और बिलियनर है, उन्हीं के पास पैसा ज़्यादा से ज़्यादा जा रहा है, ठीक है। तो यही चीज़ जो है इस रिपोर्ट के अंदर में बताई जा रही है, जो कि अभी तक के पिछले 100 साल में हाईएस्ट है इनइक्वालिटी का। आपने एनसीईआरटी में भी पढ़ा होगा कि हमारे ग्लोबली जो है, स्पेशली अगर आप देखोगे तो 1% जो है 99 पर के पास, 90 के पास है, और बाकी 90% जो है 10% लोगों के पास है वेल्थ, ठीक है। तो सेम वही चीज़ है इसमें, लेकिन ये इंडिया के पर्सपेक्टिव में दिखाया गया है, ठीक। तो एक मिनट, तो यहाँ राइटर ने ना एक ऐसी चीज़ सजेस्ट करी है इन जैसी चीज़ों पे कि अगर ऐसा लग रहा है कि वेल्थ ज़्यादा से ज़्यादा कम परसेंटेज लोगों के पास ज़्यादा वेल्थ जा रहा है तो हमें ना सुपर टैक्स जैसी चीज़ें इम्पोज करनी चाहिए, ठीक है। किसके ऊपर? जो इंडियंस के बिलियनियर हैं और मल्टी मिलियनर्स हैं, ठीक है, ताकि जो है ये टैक्स के फॉर्म में जो है इनको सरकार को ये पे कर सके, किसके ऊपर? वेल्थ और इनकम के ऊपर। लेकिन वही बात है, अगर वहीं जो है इकोनॉमिस्ट सुरजीत भल्ला और करण बेशिन कह रहे हैं कि लेकिन ये जो डेटाज है ना ये क्लियर नहीं है अभी ब्रॉड, अगर क्योंकि अभी क्या है इन्होंने बताया कि है ना मिस्टर भल्ला कह रहे हैं कि अभी रिसेंटली जो कंजम्पशन एक्सपेंडिचर सर्वे निकला था, हमने पढ़ा था ना हाउस होल्ड सर्वे, तो उसमें इन्होंने बात बोली है कि उसमें ये बात निकल के आई है कि आपकी जो अर्बन और रूरल की जो इनइक्वालिटीज़ है ना 2011 से 2023 के बीच में वो रिड्यूस हुई है। अगर वो रिड्यूस हुई है, इनइक्वालिटी रिड्यूस हुई है, that means लोगों के पास इनकम बढ़ी है, लोगों के पास वेल्थ बढ़ा है, तभी तो इनइक्वालिटीज़ कम हुई है ना। तो फिर राइटर कह रहे हैं कि कॉन्ट्राडिक्टरी हो जा रही है ये, इसलिए इनइक्वालिटीज़ को बताने में, तो हमें इसके लिए एक ब्रॉड स्टडी, एक डीप स्टडी की ज़रूरत है, ठीक। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। देखिए नेक्स्ट आर्टिकल जो है हमारा डब्ल्यू टी ओ पे है, ठीक है। पहले डब्ल्यू टी ओ क्या है मैं बेसिक इन्फॉर्मेशन दे देती हूँ। देखिए डब्ल्यू टी ओ हमारा जो है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, यहाँ ले लेते हैं स्पेस, वर्ल्ड ट्रेड डब्ल्यू टी ओ, ठीक है। ये ना 1947 के आसपास बना था, ठीक, ग्लोबली। देखिए एक बार आपका जो डब्ल्यू टी ओ है ना ये 1947 के आसपास बना था, ठीक है। उस समय ये गेट के नाम से कहलाता था, ठीक है, general agreement of on tariff and trade के नाम से, ठीक है। और अभी जो है इसमें कम से कम 164 जो है मेंबर्स हैं, ठीक है। टोटल जो मेंबर्स हैं 164, इंडिया भी इसका जो है फाउंडर मेंबर्स है, ठीक, बहुत स्टार्टिंग से ही। इसमें ना पूरी एक बॉडी है, जैसे इसमें सबसे पहले आता है मिनिस्ट्री ऑफ कॉन्फ्रेंस आते हैं, ठीक है। इसके अलावा इसकी एक जनरल काउंसिल आती है, उसके अंदर में दो बॉडी आती है, डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी आती है, एक आती है ट्रेड पॉलिसी या trade policy review, trade policy review body, ठीक है, और डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी। एक ही हो गया बेसिक इन्फॉर्मेशन डब्ल्यू टी ओ के बारे में। अब देखिए क्या है मुद्दा। अभी आपको पता होगा कि थर्टीन्थ मीटिंग मीटिंग जो है अभी हुई है रिसेंटली दुबई में हुई है, ठीक है। तो राइटर इसमें कह रहे हैं कि जिस तरीके से दुबई में अभी मीटिंग हुई है ना, मतलब कुछ खास इस मीटिंग से निकला नहीं है, मतलब जितना इशू है अभी चल रहा है ग्लोबली, कुछ भी ऐसा रिजल्ट या कोई डिस्कशन नहीं हुआ है मेंबर कंट्रीज़ के बीच में।
अब बात आ जाती है कि इशू क्या क्या चल रहा है कंट्री मेंबर्स मेंबर जो स्टेट है उनके बीच में। तो राइटर पहला तो ये बता रहे हैं कि देखिए कंट्रीज़ के बीच में जो सबसे बड़ी बात ये आ रही है कि कंट्रीज़ के पास right to purchase, stock pile, distribute to food their citizen और जो पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम है इसका राइट है, ठीक है, क्योंकि ये सारे राइट जो है सोवर्ण है उस कंट्री के। देखिए मुद्दा क्या है मैं बताती हूँ। देखिए डब्ल्यूटीओ के अकॉर्डिंग ना ये क्या करता है, ट्रेड का जो डिस्प्यूट होता है, फॉर एग्जांपल अगर कोई कंट्री जैसे ए कंट्री बी कंट्री से ट्रेड कर रही है, ठीक है, तो ये जो है ए कंट्री ना सब्सिडी जो है दस परसेंट से ज़्यादा नहीं दे सकती अपने प्रोडक्ट को बनाने वाले लोगों को, ठीक है, जो भी इसको प्रोडक्ट को मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, क्योंकि दस परसेंट से ज़्यादा सब्सिडी होने पर ना इसका प्राइस इंटरनेशनल लेवल पे ना बहुत डाउन चला जाएगा। तो जब ये बी को बेचेगा ना, बी को बेचने पर बी के मार्केट में वही प्रोडक्ट जो है, क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं जो कंट्रीज़ खुद खुद के कंट्रीज़ में भी बनाती है लेकिन एक्स्ट्रा मंगवाती है वो, है ना। तो बी में जब ये प्रोडक्ट जाएगा, क्योंकि ऑलरेडी इसने यहाँ पे सब्सिडी दस परसेंट से ज़्यादा दे रखी है, तो बी में वो और लो प्राइस में बिकेगा, तो बी का खुद का जो प्रोडक्ट है वो बहुत वो बहुत कम प्राइस का हो जाएगा, ठीक है। तो इन जैसे डिस्प्यूट्स को ही ना रिजॉल्व कौन करता है, डब्ल्यूटीओ करता है। तो अभी क्या डिस्प्यूट है, जैसे अभी एक इशू उठा हुआ है, इंडिया जो है ना आपको पता है एमएसएमई की वजह से भी, एमएसपी की वजह से भी उठा हुआ है। आपको पता है हमारे जो फार्मर्स हैं वो डिमांड कर रहे हैं एमएस एमएसपी को लीगली करने के लिए, ठीक है, और लीगल गारंटी देने के लिए। इसमें सबसे बड़ा इशू पता है डब्ल्यूटीओ की तरफ से क्या है, क्योंकि अगर आप एमएसपी को लीगली गारंटी कर दोगे ना तो आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है सब्सिडी दोगे। अब इन सब्सिडी से क्या होगा, आपका जो वी, और सबसे बड़ी बात तेज़ क्रॉप पे कह रहे हो तो वीट, पैडी, इसके अलावा जो पल्सेज होंगे, इन सब पे आप सब्सिडी करोगे तो इनका प्राइस ऑटोमेटिकली डाउन हो जाएगा ना। तो जब आप इन प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करोगे ना बाकी कंट्रीज़ में, तो इनकी प्राइस ऑटोमेटिकली कम होगी इंटरनेशनल मार्केट में। तो इस चीज़ का जो है कंपटीशन दूसरे कंट्रीज़ को फेस करना पड़ेगा जो सेम प्रोडक्ट किसी और कंट्री को एक्सपोर्ट कर रही है, क्योंकि इंडिया का प्रोडक्ट अच्छी क्वालिटी के साथ चीप प्राइस में मिलेगा, है ना। क्यों? क्योंकि उसकी गवर्नमेंट जो है अपने फार्मर्स को बहुत ज़्यादा इंसेंटिव देती है। तो इसी चीज़ को लेकर ना बहुत सारे ग्लोबली कंट्री में, स्पेशली यूएस ने भी जो है आवाज़ उठाई है। बहुत सारे जैसे यूके के हो गए, ऑस्ट्रेलिया ने भी कहा है कि भैया जो इंडिया के फार्मर्स हैं उनको बहुत ज़्यादा सब्सिडी मिलती है थ्रू द इंडियन गवर्नमेंट, जिनके वजह से क्या होता है, जो भी राइस हो गया, जैसे फॉर एग्जांपल हमारी तरफ से बासमती जाता है, तो इनका price automatically international level market में बहुत सस्ता है और विद गुड गुड क्वालिटी। तो यहाँ जो है कॉम्पिटिशन को ये ब्रेक करता है। तो इसी वजह से जो है एक तो ये इशू उठा है, और दूसरी चीज़ जो है आपको पता है हमारी गवर्नमेंट पीडीएस सिस्टम रखती है। इससे क्या करती है, ये एमएसपी के थ्रू क्या करती है, प्रोक्योर करती है कम दाम पे प्रोडक्ट को, ठीक है। क्यों? क्योंकि प्रोक्योर करके, किसान से प्रोक्योर करके ये पीडीएस के थ्रू क्या करती है, जो गरीब जनता है उन लोगों में ये डिस्ट्रीब्यूट करती है हमारी सरकार। और बहुत ज़्यादा क्या होता है, प्रोक्योर के साथ डिस्ट्रीब्यूशन के साथ साथ सरकार एक्स्ट्रा जब धान आ जाती है, चावल, उसको वो अपने पास रखकर इंटरनेशनल मार्केट में भी वो एक्सपोर्ट कर देती है, क्योंकि उसके पास एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो है राइटर यहाँ यही चीज़ जो है इशू उठ रहा था कि भैया इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो सब्सिडी बहुत ज़्यादा दे रही है, अब एमएसपी को लीगलाइज करने की बात हो रही है, इससे ओवरऑल जो है डब्ल्यूटीओ के जितने भी प्रोडक्ट इंडिया से आएंगे वो काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल लेवल पे प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ठीक है। तो उसी पे था डिस्कशन। तो राइटर ये कहते हैं कि इस चीज़ पे कोई डिस्कस हुआ ही नहीं है, ठीक। एक तो ये इशू चल रहा था। दूसरी चीज़ जो है, अब वही बात है कि जैसे अब अगर आप डब्ल्यूटीओ की बात करोगे कि डब्ल्यूटीओ एमएसपी पे क्या बोलता है, तो देखिए डब्ल्यूटीओ में ना एमएसपी को लेकर कोई भी मना अभी तक नहीं है, ठीक है, पहली बात। क्योंकि एमएसपी जैसी चीज़ों को, क्योंकि इंडिया जो है ना आज भी डेवलपिंग नेशंस के अंडर में ही आता है, तो डेवलपिंग नेशंस अपने जो फार्मर्स हैं और स्पेशली इंडिया ने डेवलपिंग नेशंस के बेस पे जो पीडीएस सिस्टम चला रहा है कि भाई हम अपने गरीब लोगों को देते हैं इससे दाल चावल वगैरह, तो इसमें डब्ल्यूटीओ का कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, ठीक। लेकिन कंट्री मेंबर कंट्रीज़ उसके थ्रू जो है एक्शंस उठा रही हैं। और एक और कंसर्न ये बात उठ रही है कि जो एमएसपी पे जो कट था कि भैया इतने से ज़्यादा एमएसपी नहीं देना या इतने से ज़्यादा, तो वो कब का बेस ईयर है, 1986-88 का बेस ईयर है। तो है ना इस बेस ईयर पे भी है ना थोड़ा सा इशू उठ रहा है कि इस बेस ईयर को, क्योंकि इतने साल बेस ईयर के बाद अब तो 2022-23 आ गया, मतलब तेईस चौबीस आ गया, तो अब में भी तो बेस, क्योंकि इतना ज़्यादा कम, इतना ज़्यादा आपको रिलायबल देना, और जबकि इन्फ्लेशन इतना बढ़ चुका है ग्लोबली भी, ठीक है, तो इस वजह से ये इशू उठ रहा है। और आपका जो परस्यू पीएसएच प्रोग्राम है इस पे क्वेश्चंस मार्क उठ रहे हैं। और अभी जो है हमारे जो फार्मर्स हैं वो अभी जो है स्ट्रीट पे बैठे हुए हैं for the demand of legal guarantee. तो इससे क्या हो रहा है कि कहीं ना कहीं जो है हमारी नेशन की जो सरकार है ना वो कहीं ना कहीं फंस गई है इस चीज़ में कि डब्ल्यूटीओ में अलग एक मुद्दा चल रहा है, यहाँ फार्मर्स का एक अलग प्रोटेस्ट चल रहा है, तो इन दोनों के बीच में क्या सोल्यूशन लेके आया जाए, ठीक। तो ये इशू चल रहा है, लेकिन इस पर अभी बात नहीं हुई है, क्या एक्शन नहीं उठाया गया है। और राइटर इसमें बता रहे हैं कि देखिए एमएसएमई को, एमएसपी को जो है कहीं ना कहीं इम्यूनिटी दिया गया था कब, 2013 में, इसी डब्ल्यूटीओ के थ्रू जो है कि हाँ कोई बात नहीं, इंडिया जो है डेवलपिंग कंट्रीज़ है तो अपने फार्मर्स के लिए ये एमएसपी को दे सकता है। इस तरह की इम्यूनिटी जो है इस मीटिंग में पहले दी गई हुई है, ठीक है। तो राइटर यही बता रहे हैं। लेकिन यहाँ बात आ जाती है बहुत सारे जैसे यूएस नेशंस हैं, ठीक है, यूएस हो गया, या इसके बाद कै, कैरिन ग्रुप है, आपको पता है कैरिन ग्रुप हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था एक बार, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, कम से कम 25 कंट्रीज़ ऐसे आती हैं जो टिपिकल एग्रीकल्चर बेस्ड है, जैसे ऑस्ट्रेलिया हो गया, यूरोप हो गया, ठीक है, और इसके अलावा जैसे ब्राज़ील हो गया, और भी चिली हो गए, वियतनाम हो गया, ऐसे कंट्रीज़ हैं पच्चीस नेशन, पच्चीस नेशन जो कायरिन ग्रुप के फॉर्म में आते हैं, उन्होंने इस चीज़ को जो है अगेंस्ट किया है, ठीक है।
इन्होंने कहा कि इससे क्या होता है कि इंटरनेशनल मार्केट का जो है प्राइस डाउन होता है कहीं ना कहीं, कि स्पेशली ये पी एस एच जो इसका है, ठीक। अब जो है इंडिया को अब ये बात आ जाती है कि इंडिया को कहीं ना कहीं अब नया तरीका ढूंढना पड़ेगा। जैसे अभी इंडिया ने क्या है इसी चीज़ को, क्योंकि इन्हीं को ध्यान में रखते हुए क्या होता है कि सरकार एमएसपी को ना बढ़ा के ना सरकार फार्मर्स को सपोर्ट करना चाह रही है, तो इन्हीं चीज़ को ध्यान में रखते हुए ना सरकार प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि भी लेके आई थी, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्या आता है इस सम्मान प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि में क्या था कि आपके फार्मर्स को छः हज़ार रुपये दिया जाएगा, तो ऐसे ही थोड़ी दिया जाएगा, क्योंकि सरकार जो है फार्मर्स को हेल्प करना चाह रही है। अब वो एमएसपी को अगर बढ़ाएगी तो इंटरनेशनल लेवल जो स्टेट इंटरनेशनल लेवल पे जो मार्केट है यानी आपका डब्ल्यूटी है वहाँ पे इश्यूज़ उठाएंगे। तो इसलिए इन्होंने क्या करा था, पैसे के फॉर्म में बांट दिया था कि हम डायरेक्ट बेनिफिट देंगे आपको सीधे बैंक अकाउंट में तीन इंस्टॉलमेंट में, ठीक है। तो राइटर यही बता रहे हैं कि हमें शायद अब ना प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के जैसे ही कुछ और ऑप्शंस लाने पड़ेंगे। देखिए इसीलिए कहते हैं कि ना आप ना डायरेक्टली नहीं कुछ बोल सकते कि सरकार जो है एमएसपी पे ध्यान नहीं दे रही है, सरकार किसान पे ध्यान नहीं दे रही। सरकार हमारी जो गवर्नमेंट है इसके ऊपर इंटरनेशनल लेवल का भी जो है प्रेशर होता है, यहाँ इंडियंस के फार्मर्स का भी प्रेशर होता है, क्योंकि हम देखिए सरकार को टाइम नहीं लगेगा एमएसपी को पूरी तरह हंड्रेड परसेंट लीगलाइज करने में, कोई इशू नहीं है, लेकिन इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज होंगे ना वो बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ जाएगा। अब सोचिए वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में इसका इशू उठेगा, ऊपर से हम जो है हम अपने आप को अभी भी डेवलपिंग कंट्रीज़ दिखा रहे हैं। क्यों? क्योंकि हमें क्या होता है टाइम टू टाइम अभी हमें आईएमएफ हो गया, आपका जो वर्ल्ड बैंक होता है, इससे इंसेंटिव मिलता है on the basis of developing. अगर आप इतने ज़्यादा सब्सिडी लीगलाइज कर दोगे तो आप कहीं ना कहीं डेवलप्ड नेशंस के अंडर में आ जाओगे जो अपने फार्मर्स को डेवलप कर रहे हो। तो इशू रेज बहुत जल्दी होता है इंटरनेशनल लेवल पे, है ना। तो इन सारे कंसर्न को ध्यान रखना होता है। तो इसीलिए जो है सरकार अभी जो है अभी एक फाइनल पॉइंट पे नहीं आई है, अभी मीटिंग्स चल रही हैं, बात चल रहा है, देखते हैं आगे क्या होता है। इसके अलावा देखिए अब ये तो इशू हो गया, ठीक है, जो डब्ल्यू टी ओ पे रेज हो रहा था, लेकिन अभी डिस्कशन किसी भी इस बार के थर्टीन्थ जो मीटिंग थी ना इन पे इन पे डिस्कस होना था, लेकिन किया ही नहीं किसी ने। अब इंडिया ने अपनी तरफ से एक कंसर्न जारी किया है ओ सी ओ एफ पे। क्या है O C O, O, O C O F पे? ओवर कैपेसिटी और ओवर फिशिंग करना, यानी जो सी मरीन्स होते हैं, यानी जो शिपमेंट होता है ना, उनकी जो ओवर कैपेसिटी के साथ शिप को भेजना, जैसे एक शिप होती है, ठीक है, उसकी एक कैपेसिटी है कि कितना वो माल एक जगह से दूसरी जगह लेके जाते हैं। तो कंट्री क्या करती है, स्पेशली आपकी जो डेवलप्ड कंट्री है वो क्या करती है, ओवर ओवर स्टॉक या ओवर माल को जो है इसमें भर के भेजते हैं वो लोग। एक तो ये, दूसरी चीज़ जो है ओवर फिशिंग। पता है स्पेशली आपका अगर यूएस हो गया, जैसे जापान हो गया, ये नेशन क्या करती हैं, ये फिशिंग बेस्ड बहुत ज़्यादा है, ठीक है, फिशिंग बहुत करती है ये मरीन फिशिंग। तो ये क्या करते हैं, ओवर फिशिंग करते हैं, तो जिसकी वजह से इन्वायरमेंट, मरीन इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस हो गया है। इस चीज़ का किसने कंसर्न उठाया है, इंडिया ने उठाया है, ठीक है। लेकिन वही बात है कि किसी भी रिच कंट्री ने इस पर कोई जो है जवाब नहीं दिया, क्यों ये, क्यों ये ऐसा कर रहे हैं, कोई रूल्स की बात नहीं हुई है इसमें, कोई इसको स्टॉप करने के लिए कोई भी बात नहीं उठी है, ठीक है। तो राइटर यहाँ अपने इंडिया की तरफ से एक बात बता रहे हैं।
इसके अलावा दूसरा कंसर्न जो डब्ल्यूटीओ पे कंसर्न है वो ये है डीएसएम पे। आपको मैंने बताया था शुरू में ही कि ना आपका डब्ल्यूटीओ दो तरीके से काम करता है, दो चीज़ों पे। इसकी दो डिस्प्यूजल बॉडी है। क्या है वो बॉडी? एक तो डिस्प्यूट सेटलमेंट बॉडी है, एक है ट्रेड पॉलिसी रिव्यू बॉडी है, ठीक है। देखिए ये क्या करती है, डिस्प्यूट को सेटल करती है और ट्रेड से रिलेटेड जितनी इशू होती है उसमें टीपीआर भी काम करती है। तो अभी मुद्दा क्या है ना, आपका जो डीएसपी है ना, डीएसपी, इसके जो मेंबर्स होते हैं, ये अपीलेट बॉडी है, इसके जो मेंबर्स हैं उसमें नॉमिनेशन में कहीं ना कहीं यूएस बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। तो यूएस ने अभी ना इसके अपॉइंटमेंट पे ही रोक लगा रखी है इस डीएसपी में। अब मेंबर्स ही नहीं है तो कोई भी प्रॉब्लम अगर डीएसपी के पास जाएगा तो सोल्यूशन कैसे होगा? कब से 2019 से बंद कर रखा है। तो राइटर जो है इसी चीज़ पे बता रहे हैं कि 2019 से डब्ल्यूटीओ के डीएसएम को जो मेंबर्स है, अपीलेट बॉडी है, ठीक है, टू टायर के सिस्टम पे है ये, तो उस पर जो है मेंबर्स अपॉइंटमेंट बंद कर रखा, तो किस तरीके से ये काम करेंगी। और अब जो है 2024 में, अभी रिसेंटली भी 2024 की शुरुआत में भी ना मेंबर्स जितने भी डब्ल्यूटीओ के मेंबर्स कंट्रीज़ हैं उन्होंने ये कंसर्न जारी किया था कि हमें डीएसएम पे काम करना चाहिए, लेकिन यूएसए ने कोई कुछ भी बात नहीं बोली है, ठीक है। तो ये एक रीज़न है। और इसके अलावा जो है आपका जो अपीलेट बॉडी है, सेम चीज़ डिस्प्यूट सेटलमेंट, क्योंकि जब तक डिस्प्यूट सेटलमेंट नहीं होगा तब तक जो है इश्यूज जितने भी हैं वर्ल्ड ट्रेड में उसको सही तरीके से जो है जस्टिस नहीं मिलेगा, ठीक है, स्पेशली आपका ट्रेड से रिलेटेड जितने भी इश्यूज़ हैं, है ना। और इसके अलावा इन्होंने एक बात बोली है कि आपका जो है, अब यहाँ राइटर जो है इंडिया के लिए एक बात बोल रहे हैं कि देखिए कहीं ना कहीं इंडिया को ना यूएस का गेम प्लान समझने की ज़रूरत है कि इंडिया जो है, यूएस जो है किस तरीके से दूसरे नेशंस पे तो एलिगेशन लगाने में आगे है, लेकिन जब खुद के इश्यूज आते हैं तो वो साइलेंट हो जाता है या खुद की गलती को वो ध्यान नहीं देता, नेगलेक्ट कर लेता है। कहीं ना कहीं जो है ये, क्योंकि देखिए डब्ल्यूटीओ कब बना था आपका कोल्ड वॉर के बाद, और जब से कम्युनिज्म इस ग्लोब में ख़त्म हुआ था, आपको पता है कम्युनिज्म रशिया का सपोर्ट था, रशिया बहुत ज़्यादा फोकस करता था कम्युनिज्म पे, जब से ये चीज़ें ख़त्म हुई और कैपिटलिज्म ने डोमिनेट किया है जिसमें जिसका बहुत ज़्यादा रोल है यूएसए का, तो तब से जो है इस डब्ल्यूटीओ पे कहीं ना कहीं किसका ज़्यादा डोमिनेंस है, यूएसए का, ठीक। तो राइटर कह रहे हैं कि इन जैसे कंट्रीज़ ने क्या करा है कि इसके जो जुरिडिक्शंस होते हैं, इसके जो लॉज होते हैं, इस पर इसमें अपना डोमिनेंस बहुत ज़्यादा रखा है, ठीक है, डब्ल्यूटीओ इन जैसी चीज़ों पे। तो यही इसीलिए इनके जो डिसीजंस होते हैं वो काफ़ी लेट होते हैं, बैक डिसीजंस होते हैं, इनका जो सेटलमेंट है वो जल्दी से रिजॉल्व नहीं होता है, स्पेशली डेवलपिंग कंट्रीज़ के लिए। तो वही बात है कि इसी वजह से कि जो ट्रेड के मल्टीलेटरलिज्म की जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करने के लिए हायर लेवल की जो है अनसर्टेनिटी और वॉलेटिलिटी अगर मेंटेन रहेगी तो हम प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर पाएंगे, हमें इन चीज़ों को ख़त्म करने की ज़रूरत होगी, ठीक है। और देखिए इस पे ना आइडिया आइडिया पेज पे भी एक आर्टिकल है, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, मैं बता देती हूँ, एक ब्रीफ बता देती हूँ। देखिए आज से है ना सौ साल पहले 20 मार्च 1927 को ना बी आर अंबेडकर जी ने ना महाड़ सत्याग्रह चलाया था, ठीक है, महाड़ सत्याग्रह चलाया था। और स्पेशली आपके बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल में इसको जो है आ, वो किया गया था, मेनली रेजोल्यूशन पास किया गया था। किस चीज़ के लिए था? जो डिप्रेस्ड क्लास होती हैं, जो एससी लोग होते हैं, इन लोगों को उस समय क्या कर रखा था, जो हायर क्लास के कास्ट होती हैं, है ना, इन लोगों ने ये बोल रखा था कि ये लोग जो है पब्लिक में पानी नहीं पी सकते हैं, पब्लिक प्लेसेस में नहीं आ सकते हैं, ठीक है, जैसे मंदिर हो गया या कोई रेस्टोरेंट हो गया, इन पर अलाउ नहीं था सप्रेस्ड क्लास को। किसकी वजह से कह रखा था? हाई क्लास की वजह से। तो इसी चीज़ का अगेंस्ट करते हुए जो है अंबेडकर जी ने एक रेजोल्यूशन पास करवाई थी बॉम्बे लेजिस्लेटिव में, महाड़ सत्याग्रह भी चलाया था, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें जो कास्ट की वजह से जो डिस्क्रिमिनेशन चल रहा है हमारे सोसाइटी में उसको ख़त्म करना था, ठीक है, यही बी आर जी का मेन टारगेट था। तो उसी चीज़ को लेकर अब अचानक से बात क्यों उठी है? क्योंकि अभी क्या हुआ है ना, अभी 19 मार्च को, सही एक साल बाद 19 मार्च को ज़ोमैटो ने ना एक पॉपुलर अपनी एक, एक स्कीम लॉन्च करी। उसने कहा कि जिन लोगों को है ना वेज खाना चाहिए, प्योर वेज, एक होता है वेज और एक होता है नॉन वेज। अब देखिए जिन लोगों को प्योर वेज चाहिए ना, और जो लोग ये चाहते हैं कि वेज रेस्टोरेंट से ही आए और वेज लोग ही बनाएं और जो नॉन वेज से कोई भी मतलब ना रखे, उन रेस्टोरेंट्स के लिए अब ज़ोमैटो लेके आया है डिलीवरी के लिए। पहले क्या होता था, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स में ऐसा होता है वेज भी बनता है नॉन वेज भी बनता है, और बहुत लोग ये पसंद नहीं करते हैं क्योंकि वो लोग प्योर वेजिटेरियन होते हैं, है ना, उन्हें नॉन वेज की वजह से, क्योंकि एक ही किचन में बन रहा है तो बनाने वाला पर्सन वो स्मेल वगैरह चीज़ें तो रहती हैं, है ना, तो उन्होंने बहुत सारे लोग हैं जो बाहर खाना ही पसंद नहीं करते इस वजह से कि वेज और नॉन वेज एक साथ है तो मिला देते होंगे ये लोग। तो अब जोमेटो ने ये स्कीम लेके आया कि हम जो वेज बिल्कुल पसंद करते हो वेज रेस्टोरेंट से मंगाना चाह रहे हैं, हम उनके लिए ऑर्डर जो है लेके आ रहे हैं, ये स्कीम लेके आ रहे हैं। तो इस पर ना राइटर ने क्रिटिसाइज़ किया है क्योंकि ना जो लोग वेज को ज़्यादा प्रेफर करते हैं ना, तो राइटर ये बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये लोग किस लिए अगेंस्ट करते हैं, क्योंकि इसका जो ऑर्डर है, इसका जो स्मेल है, ये चीज़ें जो हैं इन, क्योंकि वेज का लोगों का मानना होता है कि ये बेकार स्मेल होती है, ठीक है, स्मेल इसकी बहुत गंदी होती है, ये इम्प्योर होती है। कहीं ना कहीं राइटर जो बता रहे हैं कि ये वेजिटेरियन का जो थॉट है ना, ये कास्ट से रिलेटेड है। राइटर यहाँ बता रहे हैं कि जो पहले से चलती आ रही है हमारी हायरार्की से कि जो लोअर कास्ट के लोग होते हैं ये ज़्यादा ये मीट वगैरह खाते हैं, ठीक है। तो ये राइटर यहाँ थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि ये थॉट जो है कहीं ना कहीं कास्ट से जुड़ा हुआ है आपका वेज और नॉन वेज का, ठीक है। तो ज़ोमैटो को इस तरह की पॉलिसी है ना, तो ऐसा लग रहा है कि वापस से आप फूड के उसमें लेके आ रहे हो कि वेज और नॉन वेज को बांट के, कि वेज तो प्योर जो है एक हायर कास्ट की तरफ और नॉन वेज जो है एक लोअर कास्ट की तरफ है, जो इस तरीके से पहले की चीज़ें जो आज से सौ साल पहले थी वो चीज़ वापस आती हुई दिख रही है, ऐसा राइटर का मानना है, ठीक है। तो इसी चीज़ पे पूरा आर्टिकल है और ऊपर से इन्होंने थोड़ा सा ये भी बताया है कि देखिए यहाँ पे थोड़ा सा क्रिटिसाइज़ किया कि आपको कैसे पता कि जो वेज को डिलीवर करने वाला बंदा है वो कौन है, वो माइट भी नॉन वेज खाने वाला हो या वो जिस बैग में लेके आ रहे हैं, तो ये आप सेलेक्ट नहीं कर सकते ना कि कौन डिलीवर है, वो किस कास्ट का है, ठीक है। तो ये एक्सट्रीम हो जाता है, तो इसी वजह से थोड़ा सा जो है सोसाइटी बेस्ड है ये। ऑल्दो एक और चीज़ जो है जोमेटो ने निकाला था, जोमेटो ने अभी रिसेंटली निकाला था, जो वेज खाना होगा उसको डिलीवर करने वाला ग्रीन टी शर्ट पहनेगा और नॉन वेज के लिए रेड पहन के आएगा। तो ये तो बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया में इसको क्रिटिसाइज़ भी किया गया था कि ये तो एक्सट्रीम हो गया, ठीक है, तो इसको फिर बंद कर दिया जोमेटो ने। तो राइटर यही चीज़ कहना है कि इस जैसी चीज़ें ना, ये धीरे धीरे ये ये हमें याद दिला रही है कि आज भी हम ना हमारे दिमाग में कास्ट को लेके बैठे हैं, चाहे वो खाने के फॉर्म में हो, फूड के फॉर्म में हो, वेज नॉन वेज के फॉर्म में, क्योंकि क्योंकि राइटर बता रहे हैं कि आपका जो थॉट होता है ना, ठीक है, ये थॉट होता है आपको, आ, ये थॉट डिपेंड होता है आपके मतलब आप किस तरीके से किसी चीज़ को देखते हो, ठीक है, आप ऑब्ज़र्व कैसे करते हो, ऑब्ज़र्व करके आप एक थॉट क्रिएट कर देते हो, वो थॉट जब डोमिनेंट हो जाता है ना तो कहीं ना कहीं वो बाइफर्केट कर देता है लोगों के बीच में, है ना। तो इसी चीज़ पे एक आर्टिकल था, बेसिक था, लेकिन हमारे लिए जो माहड़ सत्याग्रह इंपॉर्टेंट एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो थैंक यू।